कि नमस्कार मेरे दुरू सब्सक्राबर्स आयोब आप सब दुख तक लिफो समुक तक दम पढ़िया जिन्दगी जिए रहोंगे देखो अंति मुवी रिलेज हो चुकी भाई कंटेंट दमदार था भाईजान के अक्टिंग से लेकिए हर एक चीज तक में किसी ने सवाल तो ऐ उठाने सकते क्योंकि कुकि एक यह लिए खान को तो सिद्ल करता और बाइट चलेक्शन चाइक्टर ने 0.75 रुपय की ओपनिंग लिए उसके उस अक्टर को वह भी उपनेंट रिलीज होके अकेले उसके एक्टर के जो है फान्स को कर रहा है क्लेक्शन को लेकि मेरा काम देखो हेट फैलाना नहीं है मैं किसी भी आक्टर से हेट नहीं करता हूँ मैं हर एक बंदे को हमेंसा सबोर्ट करता हूं आपको पता होगा मैंने सुरी वन्सी का कैसा रिवीव दिया था मैंने सत्य में तू को भी बोला था कि ठीक ठाग मूवी है लेकिन जब लोग फाल तुमें हेट फैल आते तो भाई यार अंदर सना को फालतू की बात करते हो मैं डारेक्टली किसी को बोलूंगा नहीं लोग बहुत अच्छे से समझ रहे हैं जो लोगी लिगिटिविटी फैलाते उस अच्छे से समझ लें दस साल पहले कि तुम एक तट आई गई कर देना तब बात करना के या कलेक्शन की अब हम बात करते है अपनी मूवी के बारे में देखो अंतिम ने एक बहुत ही डिसेंट ली ऊपनिंग ली चार दसमलो इसी करोन के अपराक्स करोंड के समन्तिंग जो है ऑपनिंग डे पे बिजनस था प्रेडिक्शन के साब से काफी कम एक दो करोंड का अंतर आया जो प्रेडिक्ट किया था कामेर भाई लोगों ने और विवा की लोगों ने अब तीम की तरब से उफिसियल कलेक्शन तो जारी नहीं किये गए हैं सत्यमेव जैदे टू अलों ने पहले दिन तो अपने दिये थे आज संडे आज के दिन भी काफी अच्छी ग्रोथ है तो कम से कम यह 6-7 करोन उपे बिजनिस करेंगी इस हिसाब से इसका वीकेंड देखा जाए तो 17-18 करोन के बीच में इंडिया ने जाएगा ग्रॉस सायद 20 करोन या प्लस कर जाए क्योंकि कुछ एक्जाक्ट पता नहीं च आपके हिसाब से नहीं चलता इस तरह ने प्रूफ होता महाराश्या 50 परजेंट है स्क्रीन से डिवाइडन है सुरण सी अभी बी चल लई है सत्य में हो जाते तो पिट तो बूरी तरह से चुकी है वह डिजास्टर हो जाएगी उसे कोई नहीं बचा सकता फ्लॉफ होने से लेकिन उसने जो अन्तिम का घाटा करवाया उसे आपको समझना पड़ेगा और सबसे बड़ी बात यह मूवी सलमान खान की नहीं थी जिस तरह से प्रमोट गिया रहे था मैंने एक बार बोला था किसमें एक गंटे प्रॉक्स का जो है इनका रोल होगा भाईजान का जिस हि इस आप से दिखा जाएगा तो बहुत ही डिसेंट तरीके से सुरू हुई है और सत्यमें उजेती टू से तो बीज गुना ज्यादा मतलब वह पिच्चर तो सटरेटे के दिन से उतना चालू हो गई मतलब स्क्रीन भी कम हो गई सूरीवनसी को स्क्रीन दे दी गई अंतिम को स्क्रीन मिल गई साथ से सत्य करोंड की पिच्चे का यह हाल हो रहा है अंतिम का आप पोस्ट प्रोडक्शन वर्ट से लेके यह मार रेटिंग का पूरा खर्चा जोड़ेंगे तब भी कहीं जाके 40 करोंड के अंदर यह पूरा खर्चा आएगा इसके अपने खुद ही इस कि भाई जब तुम्हारी विच्चर नेती तुमने प्रमोट किया क्या यह ठीक उसी तरह सा था जैसे सुर्यमेंसी के मेकर्स ने तीन तीन एक्टर का फोटो डाला सिर्फ 15 मेंट के लिए जो लोग आया थे उसको लेके तो प्लीज यह चोड़ो यार मतलब बचकान नहीं कर देखना क्या है तुम लोगों ने 10 साल पुराना क्लेक्शन उठा के देख लो जाके वाई जिसको ट्रोल करना है तो यह अन्तिम का बॉक्स आफिस रिपोर्ट है यह पहले हफते में में भी अपना बजट कभाई कर ले या फिर देखते हैं कैसे क्या होता है मुवी को ज्या जाँगा आपको अंतिम कैसी लगी थी मैंने अपना डाल दिया था और प्लीज हेटर्स को जवाब जरूर दो या इन लोगों को जरूरी होता क्योंकि निगेटिविटी फालत में फैला रहे हैं मतलब कोई तुख ही नहीं बात कर जो मन में आए वो बोल नहीं ठीक है ऐसे ह सब्सक्राइब करें मिलेंगे अगले वीडियो में ओके बाए जाहिए